भारत देश भारत देश की गोद में हैं मध्यप्रदेश जबलपुर जिला और ये आरेमार सीटी का प्रवेश एक दिन यहां एक आदिवासी आया हमें साथ बिठा के उसने ये कहानी सुनाया बहुत पुरानी नहीं जैसे कल ही की बात है ये कहानी नहीं हमादिवासीों के जजबात है गौर से सुनना ये जीवन है हमारा खुशाल बनाने में आरेमार सीटी वालो संपूर्न योगदान है तुम्हारा बीते हुए कल में हम नादान थे मलेरिया से पूरी तरह अंजान थे बुखार होगा हलका सा केकर खाते थे बूटी ठीक हो जाएंगे कल तक देते आस एक दूसरे को जूटी फिर एक मोड ऐसा आया आरेमार सीटी वालोंने टूर लगाया मिलने आये घर-घर हम जैसे बीमारों से परिचित ना थे जो कभी किसी प्रयोग किसी प्रयोग शाला से धेर्य और नम्रता से उन्होंने हमें समझाया मलेरिया का बिठाकर हर एक पाठ पड़ाया जाना हमने की मच्छर होता इस बिमारी की जड़ खून होता प्रदूशित छोड़ जाता गंभी रसर इसी लिए रक्त जांच है अनिवार्य सेहमती देना जिसके लिए है हमारा कार्या ध्यान हमारा इतने में किसी ने भंक किया दोड़ी आई एक बच्ची जिसने प्रसंग किया मलेरिया से जुड़ी एक कविता सुनाई कुछ ही पल में हम सब का दिल जीत पाई मलेरिया का जीव कहलाता प्लाजमोडियम होते है इसके जीवन में दो जीवेहम एक ही मच्चर की प्रजाती और दूसरी हमारी मानव जाती भिन भिन करके आता ये लेकर प्लाजमोडियम की सवारी रक्त का घूट पीता और दे जाता बदले में बिमारी प्लाजमोडियम एक पारसाइट है, देखने में लाइट है, लिवर से लेकर आरबीसी तक इसकी फ्लाइट है कभी ये रिंग बने, कभी ट्रोफोजोईट ये, अंत में बने साइजॉंट, फैलाए मिरोजोईट ये पांच लोगों की फामिली, जो ये बिमारी लाई, फैलसी घर का हेड मेंबर और वाइवेक्स छोटा भाई, एनाफिलस ही बस करता इस खांदान की सवारी, इसलिए कहते हैं एक मच्छर और शुरू ये सारी कहानी कहानी से याद आया, ये तो थी उनादिवासियों की जुबानी, अब सुनिए यहां से आगे की कहानी तूर से लोटे जो लेकर रक्त तुमारा, सही जाच करें उसकी ये है फर्ज हमारा माइक्रोसकोपी संग आडीटी लगाते, मलेरिया जीव का पता लगाते, परिक्षन कैसे करते हैं आओ आपको दिखलाते क्यों आपको द रखते हैं आपको दिए हैं आपको में आपको दोलाई आपको दोठाटाब्स इस प्रकार होते प्रयोग और परिक्षन किये जाते और सही दवा आपके दर तक पहुचाते वक्त के साथ बड़ी इस बिमारी की गहराई प्रतिरोत किया उन दवाओं का अब चिंता की नई लहराई दिन रात की मेहनत लगे थे नए अविश्कारों में PCR लगाते कल्चर करते और फिर खो जाते अंधियारों में कि वक्तिते राधा... आपके पह जाते आपके इस बाहराई ग्र습ल्स गंटों बैठे रहते लेकर सीक्वेंसिंग का देटा और हर मोड पर मलेरिया एक नया सवाल है देता मिल जाए अगर जवाब खोचकर सारी फाइलें अंत में ये कमवकत वो सवाल ही बदल देता संघर्ष और दृड़ता से लड़ी हमने ये लड़ाई क्लोरोक्वीन को माद दी और एसिती की बारी आई ना ना ये अभी अंत कहां ये तो एक शुरवात है अभी तो बस दिन ढला है दूर तक जानी ये मुलाकात है एक कदम था ये हमारा और थी पहली सीड़ी गुजारिश आप से देना सिक्षा विरासत में पीड़ी दर पिड़ी मन्जिल बहुत दूर है और जारी रहेगा ये कारवां जर से ना मिटा दे जब तक हर बिमारी का नामों निशां हर बिमारी का नामों निशां प्रुश मैं पै।